Hello everyone, in this video I will discuss about chemical properties of bases. यानी हम एसिड का Chemical property देखे थे, अब हम <clears throat> इस वीडियो में हम Chemical properties of base देखेंगे। तो सबसे पहले हम TRICK देखते हैं, हर वीडियो में लगभग हम TRICK के साथ ही स्टार्ट करते हैं। तो TRICK ये है, याद कर लें आप, all metal oxides are base, सही बात है, जितना जैसे कि मैग्नीशियम ऑक्साइड है ना, कैल्शियम ऑक्साइड, ये सारे बेसिक नेचर के होंगे, तो आपको पता है मेटल का ऑक्साइड बेसिक नेचर का। उसके बाद all non metal oxide, sorry all metal hydroxide base, जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ना, के ओ एच, ये सभी क्या है, बेसिक नेचर का है, यानी बेस है। तो मेटल का ऑक्साइड और मेटल का हाइड्रोक्साइड दोनों क्या है, बेस है, याद हो गया। मेटल की वैलेंसी प्लस में और नॉन मेटल की वैलेंसी माइनस में, ये याद कर लें फिलहाल अभी। अब यहाँ पे याद, जैसे हम एसिड के प्रॉपर्टी में समझाए थे कि H और O बचे तो वाटर निकलेगा, है ना, H और OH बचे भी तो वाटर निकलेगा, ये याद कर लीजिए। दूसरी चीज़ आपको मैं यहाँ पे ये नी-, सबसे नीचे देखिए मैं आपको वैलेंसी लिख दिया हूँ, तो वैलेंसी आप, आप याद कर लें, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ से याद कर लेंगे। और मेटल की वैलेंसी और नॉन मेटल की तो अपने मैंने याद किया, याद करवा दिया कि मेटल की वैलेंसी प्लस में, नॉन मेटल का वैलेंसी माइनस में। एक चीज़ और याद कर लीजिए, मेटल का ऑक्साइड किस नेचर का, मेटल का ऑक्साइड बेसिक नेचर का और नॉन मेटल का ऑक्साइड एसिडिक नेचर का। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब एक चीज़ और, एसिड के प्रॉपर्टी में पाँच रिएक्शन था और देखिए यहाँ पे बेस के Chemical property में मात्र चार ही रिएक्शन है। कहिए कौन सा नहीं है, तो इस कार्बोनेट वाला नहीं है, है ना। कार्बोनेट वाला मतलब सी ओ थ्री वाला या एच बाई कार्बोनेट के साथ, तो वो एक चीज़ है। तो यहाँ पे मेटल का कार्बोनेट या मेटल का बाइकार्बोनेट, कहिए क्यों नहीं यहाँ पे, ये खुद ही बेसिक नेचर का होता है, ये खुद ही बेसिक नेचर का, तो क्या बेस बेस से ही रिएक्ट नहीं करेगा ना, वो एक चीज़ है, इसलिए ये नहीं है, बाकी और सब होगा। अब देखिए बेस मेटल के साथ, जैसे एसिड मेटल के साथ किया था वैसे ही बेस मेटल के साथ। अब देखिए बेस कोई एन ए एच ले लेते हैं, मेटल का कोई हाइड्रोक्साइड ले लेते हैं, मेटल कोई ले लेते हैं। अब यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट ये फार्मूला देखिए, बहुत भी इम्पॉर्टेंट, साल्ट तो बनाया और हाइड्रोजन गैस रिलीज हुआ, जैसे सेम होता था एसिड में भी salt and hydrogen gas release, release किया था मेटल के केस में। अब यहाँ पे साल्ट देखिए, सोडियम जिंकेट का फार्मूला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद कर लीजिए, N A two Z N O two sodium zincate, ये साल्ट बना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेस और एसिड का कॉम्बिनेशन क्या देगा, साल्ट और वाटर, जिसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। अब देखिए बेस जब बोले हैं तो कोई भी हाइड्रोक्साइड ले लीजिए मेटल का, एसिड ले लीजिए कोई, उसको साल्ट और वाटर, ये तो आप सभी जानते हैं। थर्ड देखिए बेस किससे रिएक्ट कर रहा है अब? नॉन मेटल के ऑक्साइड मतलब एसिडिक होता है। नॉन मेटल का ऑक्साइड क्या होता है? देखिए यहाँ पे लिखा हुआ हूँ, एसिडिक होता है। तो बेस और फिर एसिड का कॉम्बिनेशन फिर साल्ट वाटर देगा, है ना। तो वो एक चीज़ है। तो बेस एंड नॉन मेटल ऑक्साइड मतलब एसिड के साथ रिएक्ट किया। अब देखिए बेस कोई भी हाइड्रोक्साइड ले लीजिए, चाहे कोई भी मेटल का हाइड्रोक्साइड, और नॉन मेटल का ऑक्साइड ले लीजिए। अब आप देखिए यहाँ पे कैसे बना है, दिमाग लगाइए। ये जो है सी ओ टू कंबाइन होकर कार्बोनेट ही बनाएगा, याद कर लीजिए सी ओ टू कंबाइन होकर कार्बोनेट ही बनाएगा। किसका? तो मेटल, मेटल है तो मेटल का कार्बोनेट बनाएगा। बाकी एच और ओ बचा होगा, वाटर निकल गया। दिमाग लगे यहाँ पे देखिए एक एच है, यहाँ पे ऑक्सीजन, एक कहीं ना कहीं ऑक्सीजन बच जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे सी ओ टू है तो सी ओ टू निकाल देंगे, नहीं, सी ओ टू नहीं निकलेगा, सी ओ टू यहाँ पे कंबाइंड होके सी ओ थ्री बनाएगा। तो इस तरह से आप दिमाग लगाएंगे। अब लास्ट देखिए यहाँ पे मेटल का ऑक्साइड है, मेटल का ऑक्साइड यहाँ पे किस नेचर का? बेसिक नेचर का। अब एसिड के साथ रिएक्ट करवा देते हैं। अब मेटल का ऑक्साइड देखिए कैल्शियम ऑक्साइड एसिड के साथ रिएक्ट करवाया आपने। अब यहाँ पे सी ए सी एल से रिएक्ट करेगा, क्योंकि सी ए का वैलेंसी प्लस में, क्लोरीन का वैलेंसी माइनस में, अट्रैक्शन होगा। तो इस तरह से हो गया। तो आपने ये देखा कि यहाँ पे ये साल्ट और वाटर यहाँ भी निकल गया। क्यों? साल्ट एंड वाटर कहाँ कहाँ निकल रहा है? कहीं ना कहीं एसिड और बेस का कॉम्बिनेशन में साल्ट एंड वाटर बन रहा है। जितना भी देखिए आपको एसिड ही, यहाँ पे भी बेस और एसिड का कॉम्बिनेशन, यहाँ पे भी बेस और एसिड का कॉम्बिनेशन, क्योंकि नॉन मेटल के साइड is a basic nature, यहाँ पे भी बेस और एसिड है डायरेक्ट। यहाँ सिर्फ एक आपको याद रखना है अलग से, बेस और मेटल के साथ, जो कि salt and hydrogen gas release करेगा। और इसमें कौन सा रिएक्शन नहीं है, जो कि एसिड के केस में था, वो एसिड था जो कि मेटल के कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट से रिएक्ट करके साल्ट देता था और वाटर देता था और प्लस में सी ओ टू गैस रिलीज करता था। ये सी ओ टू किसके कारण? कार्बोनेट बाइकार्बोनेट के कारण रिलीज करता था। कौन? एसिड, जो कि बेस में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये खुद बाइकार्बोनेट या कार्बोनेट जो है बेसिक नेचर का होता है, तो बेस खुद बेस के साथ रिएक्ट नहीं करेगा। अब आपको यहाँ, यहाँ से वैलेंसी याद करने में, अब अगर आपको वैलेंसी याद हो जाता है तो आप प्लस माइनस में कम्बिनेशन करके रिएक्शन आसानी से बना सकते हैं। सोडियम का प्लस है तो देखिए क्लोरीन के साथ कर सकता है रिएक्शन, है ना। पोटासियम का प्लस में है तो क्लोरीन के साथ कर सकता है, या ऑक्सीजन का देखिए माइनस में है तो प्लस माइनस का कम्बिनेशन से रिएक्शन आप बना सकते हैं। आप अच्छे से याद कर लें। जैसे देखिए हाइड्रोक्साइड का माइनस वन होता है, कार्बोनेट का माइनस टू होता है, सल्फेट का माइनस सल्फेट का माइनस टू होता है। इस तरह से आप देखिए सारे को आप याद कर लेंगे। सिल्वर का प्लस वन होता है, कॉपर का दो वैलेंसी प्लस वन और प्लस टू होता है, आयरन का दो प्लस टू और प्लस थ्री होता है। तो इस तरह से आप याद कर लें। ये सारे इम्पोर्टेंट वैलेंसी मैंने यहाँ लिखा है जो कि आपको रिएक्शन में प्लस और माइनस के कम्बिनेशन में आपको हेल्प करेगा। तो I hope कि आपको ये भी बेहतर समझ में आया होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया है तो प्लीज़ सच में अगर अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दें आप प्लीज़। चलिए thank you so much video देखने के लिए।